नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट खबर है और इस खबर को आप पूरी तरह से जरूर देखें। राजस्थान विद्या संबल योजना, जो राजस्थान विद्या संबल योजना है जो 2022 में गहलोत सरकार द्वारा जो लाई गई है, इसमें डबल सेवन थाउजेंड यानी सतहत्तर हज़ार पद सभी पोस्ट और वर्गीकरण जो किया गया मैं आपको बताने वाला हूँ। दो नवंबर से फॉर्म भरे जाएँगे और फॉर्म भरने के बाद में और इसकी चार नवंबर को अंतिम तिथि होगी और पाँच तारीख तक संशोधन करने का अवसर आपको दिया जाएगा और इक्कीस तारीख को आपकी जो लिस्ट है वो आउट होगी। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको ज़रूरी हैं वो डॉक्यूमेंट्स के बारे में भी बात करूंगा। तो फॉर्म कब भरना है, कैसे भरना है, मेरिट का आधार क्या रहेगा, कट ऑफ किस तरह निकाली जाएगी, इस सब के बारे में हम जानकारी करेंगे। तो देख लेते हैं एक बार थोड़ा सा, ये आप देख पा रहे होंगे शिक्षा विभाग में शिक्षकों के सतहत्तर हज़ार पद खाली, इनमें सबसे ज़्यादा एल टू के पच्चीस हज़ार पद खाली हैं। जो लेवल टू है उसके पच्चीस हज़ार पद खाली हैं और इन पच्चीस हज़ार पदों को भरा जाएगा। तो इसमें और भी दे रखा है, तो दिखाया है इसमें देखिए, आवेदन के लिए सिर्फ तीन दिन, कितने दिन का टाइम है, केवल तीन दिन का है, जिसमें व्याख्याता के बारह हज़ार दो सौ इकसठ पड़े पद हैं और सेकंड ग्रेड के सोलह हज़ार पाँच सौ इकतीस और लेवल जो वन है उसके इक्कीस हज़ार तथा लेवल जो सेकंड है उसके पच्चीस हज़ार पाँच सौ और शारीरिक शिक्षक के पच्चीस हज़ार बयासी और प्रयोगशाला सहायक के बारह सौ बारह सौ पाँच पद रिक्त पड़े हुए हैं। तो साथियों, अपने फॉर्म आप अपने नज़दीकी जो विद्यालय में आप अपना फॉर्म भरें और इसका लाभ ज़रूर उठाएं, क्योंकि जो गेस्ट फैकल्टी में जो टीचर्स जो लगाए जाएंगे और ये सतहत्तर हज़ार टोटलिस्ट सब हुए हैं, जिनमें फोर्टी सिक्स थाउजेंड भी सीटें शामिल हैं। तो निश्चित रूप से आप वीडियो को आगे भी देखना, मैं बताऊंगा इसके बारे में। देखिए आगे दे रखा है इसमें कि परफॉर्मा क्या होगा, इस तरह का क्या है परफॉर्मा होगा और इसमें एक फ़ोटो लगाना है आपको। क्या लगाना है, फ़ोटो लगाना है और आपको ये लगाना है कि माध्यमिक शिक्षा कब पास की है, उच्च माध्यमिक कब की है, स्नातक कब किया है आपने, अगर किया है तो स्नातक लगाना है और अधि स्नातक यानी एमए वगैरह किया तो आप वो भी लगा सकते हैं। और आवेदन का जो प्रारूप है इसमें क्या आवेदक का नाम होगा, पिता का नाम होगा और इसमें क्या है आवेदक के विद्यालय का नाम होगा और निश्चित रूप से आवेदन प्रस्तुत करने की तिथि होगी, अपना जन्म दिनांक लिखा जाएगा और इधर क्या है फोटो मेंशन किया जाएगा। तो इस तरह से आप अपने फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और आगे एक बार देख लीजिए कि इनको वेतन वगैरह क्या-क्या दिया जाएगा। तो वेतन क्या होगा, देखिए वेतन इस प्रकार है, यानी अध्यापक लेवल वन के लिए जो प्रथम है उसमें क्या दे रखा है कि एक से जो आठ तक लेवल और द्वितीय दोनों सब मेंशन किए गए हैं इसमें। और इसमें क्या तीन सौ रुपये पर घंटे आपको दिया जाएगा, जिससे आपका वेतन इक्कीस हज़ार रुपये हो जाएगा।
इसके बाद में वरिष्ठ अध्यापक जो सेकंड ग्रेड का होगा, नाइन्थ और टेंथ को पढ़ाएगा, उसको तीन सौ पचास रुपये, जो आपका वेतन लगभग ट्वेंटी फाइव थाउजेंड को दर्शाएगा। और जो प्राध्यापक है अर्थात लेक्चर जो होते हैं ग्यारहवीं और बारहवीं को पढ़ाएंगे, इनको चार सौ रुपये पर पीरियड दिया जाएगा। और इसमें क्या है तो लगभग थर्टी थाउजेंड, तीस हज़ार रुपये आपका मानदेय वेतन होगा। तो प्रयोगशाला जो सहायक है उसके लिए तीन सौ रुपये पर पीरियड, और इसमें दिया गया है कि पर घंटे के हिसाब से, और इक्कीस हज़ार रुपये इनकी सैलरी होगी। शारीरिक जो शिक्षा होगा और उसकी भी तीन सौ रुपये पर घंटा के हिसाब से होगा और इक्कीस हज़ार रुपये आपको वेतन मिलेगा। तो तो निश्चित रूप से आप फॉर्म फिलअप ज़रूर करें और फॉर्म फिलअप करने का जो टाइम है वो दो नवंबर से स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि एक नवंबर को क्या है, एक नवंबर को इसका क्या है नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा एक नवंबर को, और उसके बाद में दो नवंबर से आपको क्या है फॉर्म फिलअप करने हैं दो नवंबर से, और दो से लेकर के और चार नवंबर तक फॉर्म फिलअप होंगे, और पाँच नवंबर को आप शुद्धि अशुद्धि के लिए आपको वापस लेना और करने का अधिकार रहेगा। और इसके बाद में नाइनटीन जो नवंबर है, उन्नीस नवंबर को और लिस्ट जारी हो जाएगी, और इस लिस्ट जो जारी होगी इस लिस्ट में आप अपना नंबर चेक कर सकते हैं। तो साथियों अगर वीडियो आपको पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि एनसीईआरटी से संबंधित सिक्स क्लास से लेकर के और टेंथ क्लास तक के सारे वीडियो हम भी डेली अपलोड कर रहे हैं। तो ज़रूर साथियों आप इस पर ध्यान दें, और निश्चित रूप से जो छः से आठ तक के लिए हैं उनके लिए, या एक से लेकर के आठ तक के लिए, उनके लिए टेट आवश्यक है। सेकंड ग्रेड के लिए कोई टेट आवश्यकता नहीं है और फर्स्ट ग्रेड के लिए टेट की आवश्यकता नहीं है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, thanks.